ओम शांति। नॉलेजफुल बीजरूप बाप संगम युग पर आकर हम आत्माओं को सच की वार्तालाप करना सिखाते, हमें राइट और रॉन्ग की समझ देते और साथ ही साथ घड़ी घड़ी माया से सावधान भी करते। आइए रिवाइज करते हैं आज के 31 जनवरी 2022 के महावाक्यों को। बाबा ने हमें माया से कैसे सावधान किया? माया से हारना नहीं, अमृत वेले उठ बाप को याद करना, माया से हारकर कमज़ोर नहीं बनना, विकारों का दान देकर वापस नहीं लेना। शिव बाबा को याद करने से क्या फ़ायदे होंगे? तीखे जाएंगे, ज्योति जगेगी, भूत भाग जाएंगे, विकर्म विनाश होंगे। क्या होने से क्या होता है? निश्चय होने से वर्षा पाएंगे, बार बार हारने से कमज़ोर हो जाते, तकदीर में नहीं तो तदबीर नहीं करेंगे, इंश्योर नहीं करेंगे तो कुछ नहीं मिलेगा, सर्विस नहीं करेंगे तो पद भ्रष्ट हो जाएगा। हम ईश्वर के वश हैं तो ड्रामा को जानते हैं, जब रावण के वश होते तो बेताले हो जाते। सतो प्रधान बुद्धि है तो ज्ञान की धारणा अच्छी होती है। बीज शक्तिशाली नहीं तो वाणी और कर्म में सिद्धि की शक्ति नहीं रहती। आत्मिक प्यार की मूर्ति बनेंगे तो हर समस्या का हल करने में सहयोगी बनेंगे। आज बाबा ने आत्मा के विषय में क्या कहा? हम आत्मा हैं, बहुत महीन है, स्टार मिसल है, इसमें चौरासी जन्मों का पार्ट है, भ्रकुटी के बीच में रहती है, एक शरीर छोड़ दूसरा लेती है, परमपिता परमात्मा को याद करती है। बाबा ने हमें क्या याद दिलाया है? तुम पतित बन गए हो, तुम्हारा पार्ट पूरा हुआ है, आत्मा में चौरासी जन्मों का पार्ट है, तुमसे सारी नॉलेज निकल गई है। ड्रामा अनुसार चौरासी जन्म भोगने ही पड़ते हैं। किसको क्या कहा जाता है? योग को घृत, संकल्प को बीज, परमात्मा को क्षमा, मनुष्य को परवाना, माया के तूफानों को विघ्न। बाबा ने नॉलेज के विषय में क्या स्पष्ट किया? यह तरावट की नॉलेज है, इससे बेड़ा पार हो जाता है, सब कामनाएं सिद्ध हो जाती हैं। हमें किन बातों को धारणा में लाना है? दान में दी हुई चीज़ वापस नहीं लेनी है, विनाश के पहले बाप से पूरा पूरा वर्षा लेना है, रात दिन योग में रह विकर्म विनाश कर नंबर आगे लेना है। देह सहित पुरानी दुनिया के संबंधों को बुद्धि से भूल एक बाप को याद करना है।
ये थी आज के मुरली की विशेष बातें। आज हम सारा ही दिन आत्मिक प्यार की मूर्ति बन लव और लॉ का बैलेंस रखें तो हर समस्या का सहज ही हल निकाल सकेंगे और लवलीन स्थिति का अनुभव कर सकेंगे। ओम शांति।